ऑस्ट्रेलिया का जो है प्रधानमंत्री बोल रहा है, भैया आप बॉस हो हमारे, एक विकसित राष्ट्र का प्रधानमंत्री। क्योंकि वो क्या उसने बोला, सुना तुम लोगों ने? बोला हमारा नेता खड़ा होकर बोलता बीस हजार भीड़ नहीं आती है, ये दूसरे देश का प्रधानमंत्री आया हुआ है और यहाँ स्टेडियम में हमारे पास बैठने की जगह नहीं है। रिटायरमेंट के समय आप अपने आप को कैसे देखते हैं? As a just IAS officer, या दो तीन साल जेल में रहे IAS ऑफिसर, या ईडी के छापे में परेशान IAS ऑफिसर? कौन है इस समय नीति आयोग का सीईओ? कोई जान के नहीं बैठा होगा उसमें, और कौन होगा? कौन है प्रिंसिपल सेक्रेटरी इसमें पीएमओ में? प्रधानमंत्री को एडवाइस कौन दे रहा है? तो अरे वो जानकी नहीं बैठा, और कौन बैठा है? नीति आयोग बना तो उनको सीईओ के रूप में लेकर आया गया। यार ये इंसान कुछ नया सोच रहा है, IAS ऑफिसर ही था। और अब g20 कश्मीर में कितना आतंकवाद, कितना मतलब पाकिस्तान ने पूरा अपना सब कुछ झोंक दिया था कि ये g20 का वहां पे कॉन्फ्रेंस ना हो पाए, एक चिड़िया पर नहीं मार पाई वहां पे, करा लिया। और पूरी दुनिया कश्मीर को देख के वाहवाही करते हुए चलेगी। एक, एक कितने लोगों को रोजगार मिलेगा आने वाले टाइम में, कश्मीर के कितने यूथ को कितनी पावर मिलेगी, लेकिन उसके पीछे कितनी तैयारी। क्या तुम्हें लग रहा है टेररिस्ट होने देते इसको? पाकिस्तान होने देता? कतई नहीं होने। चीन होने देता? कतई नहीं होने देता। कितनी पावर इन दोनों कंट्रीज ने लगाई होगी, कितनी पावर लगाई होगी, एक बम फोड़ दें, एक को मार दें, किलिंग कर दें, तो ये पूरे दुनिया में बदनाम, पूरी दुनिया का मीडिया बैठा हुआ था, वेस्टर्न मीडिया बैठा हुआ था, कैसे बदनाम करें भारत को। लेकिन देखिए दिमाग, टूरिज्म का सबमिट कराया कहां? कश्मीर में। हमें खुद डर लग रहा था कुछ हो ना जाए, कोई बात ना हो जाए, और सोचिए उन्होंने कैसे कराया। ठीक है, ये IAS ऑफिसर कहते हैं। तो professional goal is not about just cracking the UPSC, it's all about targets fix करो कि जो भी मुझे मान लो यूपी स्टेट मिल रहा है मुझे, तो मुझे चीफ सेक्रेटरी बनना है, मुझे चीफ सेक्रेटरी बनना है, मेरा प्रोफेशनल गोल ये होना चाहिए। प्रोफेशनल गोल होना चाहिए कि मुझे एजुकेशन को जो है टारगेट करना है और एजुकेशन के लिए मुझे अच्छा करना है, मुझे हेल्थ पे अच्छा करना है, वुमेन, वुमेन सैनिटेशन पे मुझे अच्छा काम करना है, वुमेन एम्पावरमेंट पे अच्छा काम करना है, ठीक है, या मुझे फलाना चीज पे इंफ्रास्ट्रक्चर भारत का अच्छा होना चाहिए। ये तुम्हारा प्रोफेशनल गोल होना चाहिए। It's not for just cracking the UPSC, ये डिफरेंस है। क्योंकि क्रैकिंग द यूपीएससी रखोगे तो this is known as short term goal, थक जाओगे। उसके बाद क्या, बहुत से लोगों को मैं जानता हूं वो फिर हर चीज करने लगते हैं जिंदगी में, उनको लगता है कि अब पूरा देश मेरा है, सारे संसाधन मेरे हैं, बर्बाद कर दो इसको। तो तुम्हें वो ऑफिसर नहीं बनना है। तो प्रोफेशनल गोल क्या होगा? जब तुम्हारा करियर आउटस्टैंडिंग होगा, जब इसके बाद तुम सीखना शुरू करोगे। यूपीएससी क्रैक करने के बाद तुम्हें ऑक्सफोर्ड जाने का मौका मिलेगा, कैम्ब्रिज जाने का मौका सरकार के खर्चे पे मिलेगा। हाँ जाऊंगा, सीखूंगा। अभी आपने देखा जो सीबीआई के हेड बने हैं तो कर्नाटक कैडर के थे, उनका एकेडमिक रिकॉर्ड पढ़ के देखना, बंदा फॉरेन में जाके पढ़ के आया, स्पेशल स्टडीज करके आया। तो आप देखिए उनको कहाँ से कहाँ लेकर गए गवर्नमेंट, छोड़ी नहीं गवर्नमेंट, रिटायरमेंट के बाद पकड़ के बैठी हुई है। वो कह रहे जाने दो, रिटायर हो गए, बोले नहीं काम करो देश के लिए। ajit doval की एज देखो और इस उम्र में क्या फिटनेस है, क्या इंडियंस, किसको नहीं उस बंदे ने टेबल पे बिठा रखा है। आज चारों तरफ भारत की जो वाहवाही हो रही है, अमेरिका कह रहा है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत के बिना कुछ हो ही नहीं सकता। तुम्हें क्या लग रहा है ऐसे बोल रहा है? ये वही अमेरिका है जिसका राष्ट्रपति अपने जहाज से उड़ता है और इंडिया में नहीं अपना लैंड करता है और जाके पाकिस्तान में अपना जहाज लैंड करता है। ये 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 अमेरिका था जिसने पोखरण में उसके बाद हमारे ऊपर बैन लगा दिया था, डीआरडीओ पे बैन लगा दिया था। और आज वही अमेरिका कह रहा है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में इंडिया के बिना कुछ हो ही नहीं सकता। तुम्हें लग रहा है क्यों लोग होंगे इसके पीछे? इसके पीछे वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी, वो IAS officer, वो IPS officer लगे पड़े हैं, लॉबी लगी, ifs officer, लॉबी के लॉबी पूरी लगी पड़ी है। ऑस्ट्रेलिया का जो है प्रधानमंत्री बोल रहा है भैया आप बॉस हो हमारे, एक विकसित राष्ट्र का प्रधानमंत्री। क्योंकि वो क्या उसने बोला सुना तुम लोगों ने? बोला हमारा नेता खड़ा होकर बोलता बीस हजार भीड़ नहीं आती है, ये दूसरे देश का प्रधानमंत्री आया हुआ है और यहाँ स्टेडियम में हमारे पास बैठने की जगह नहीं है। ये वहां के प्रधानमंत्री ने बोला, बोले आप बॉस हो भाई। तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा ब्यूरोक्रेटिक लॉबी काम कर रही है, अच्छे ऑफिसर्स के तो दिमाग काम कर रहा है जो लगा पड़ा है। हमने ब्रांड इंडिया को दुनिया के सामने दे दिया कि भाई हमारा प्रधानमंत्री आ रहा, तुमसे ज्यादा भीड़ हम इकट्ठा कर लेंगे। हमने अपनी भीड़ को अपनी पावर बना ली, प्रेशर ग्रुप क्रिएट कर दिए। तो आपको प्रोफेशनल गोल में इन चीजों के बारे में बात करनी है। क्लियर है कि आपका टारगेट क्या है? मुझे कैबिनेट सेक्रेटरी, अब कैबिनेट सेक्रेटरी बनना है तो तेईस तक मुझे सिलेक्शन ले लेना है, चौबीस तक सिलेक्शन ले लेना और थ्रू आउट लाइफ मुझे एक्स्ट्राऑर्डिनरी वर्क करना है, स्पेशलाइजेशन लेना है। इसके बाद आपको बताना पड़ेगा। जैसे मेरा एक स्टूडेंट IPS है, तो वो कह रहा है कि सर मैं इसराइल जा रहा हूँ, क्यों? स्पेशल ट्रेनिंग लेने के लिए। तो पुलिस में है, क्या दिक्कत है, सम, कोई समस्या ही नहीं उसकी। बोला नहीं सर, क्योंकि इसराइल के पास दुनिया की सबसे सोफिस्टिकेटेड खुफिया तंत्र है, मोसाद है उसके पास, किदौन है उसके पास। तो बोला कि उनके पास जो इक्विपमेंट्स, उनके पास जो इंटेलिजेंस है वो हाईएस्ट लेवल पे है। तो वहां से सीख कर जब आऊंगा तो मैं अपने देश में जो साइबर क्राइम हो रहे हैं, जो तमाम तरह की चीजें हो रही हैं, उस पर मैं कुछ स्पेशलाइजेशन करूँ। बस पीठी ठोकी मैंने, मैंने कहा आप सही रास्ते पे है। डेफिनेटली वो आगे चलकर इसका स्पेशलिस्ट बन जाएगा और वो बहुत अच्छा करेगा नेशन के लिए। सो, आपका professional goal is not cracking the UPSC, clear है? It's about मेरा करियर कैसा होगा। रिटायरमेंट के समय आप अपने आप को कैसे देखते हैं?
As a just IAS officer, या दो तीन साल जेल में रहे IAS ऑफिसर, या ईडी के छापे में परेशान IAS ऑफिसर, या एक्स्ट्राऑर्डिनरी करियर कि आप कह रहे हो गवर्नमेंट से मुझे जाने दो, मुझे जाने दो, गवर्नमेंट के ना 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 ना, कहाँ मैडम, कहाँ आप जा रही हैं, कहाँ सर आप कहाँ जा रहे हैं, हमारा काम कौन करेगा, आप कह रहे नहीं अब पैंसठ की उम्र हो गई है, अब जाने दो, घुटने बोल रहे हैं, बोले नहीं नहीं नहीं, हम कुर्सी आपको अच्छी वाली दे रहे हैं, नौकर चाकर दे रहे हैं, बस आप ये स्पेशलिस्ट जो ये है पोस्ट आप संभालिए, ये चाहिए। तो अगर ये हो गया तो आपका करियर ऑसम करियर होगा। तो फिर क्या होगा, आपका नाम छपेगा जी जीके की बुक्स में, आने वाले समय में जब इस तरह के बच्चे बैठे होंगे तो आपके बारे में पढ़ रहे होंगे कि हाँ इनके बारे में, तो आपस में बात करेंगे, पता है तुम्हें इस समय नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? कोई Ojaank नहीं होगा उसमें, और कौन होगा? कौन है इस समय नीति आयोग का सीईओ? कोई Ojaank नहीं बैठा होगा उसमें, और कौन होगा? कौन है प्रिंसिपल सेक्रेटरी इसमें पीएमओ में? प्रधानमंत्री को एडवाइस कौन दे रहा है? तो अरे Ojaank नहीं बैठा, और कौन बैठा है? सो, ये सपना तुम देख रहे हो, लेकिन ऐसा ही है। s jaishankar सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, फॉरेन सर्विसेज यही यूपीएससी से क्रैक करके गए, बट थ्रू आउट लाइफ उन्होंने एक्स्ट्राऑर्डिनरी वर्क किया। और आज जहां तक मैं जानता हूं फॉरेन पॉलिसी को जितना मैंने पढ़ा, और सुमित सर इसमें मुझे अगर बताएंगे इत्तेफाक रखने, आज तक भारत की विदेश नीति इतनी मुखर नहीं रही। मुखर मतलब होता है कि खुलकर बोलने वाला। आज उस बंदे के जो आर्ग्यूमेंट्स रील वायरल हो रही है उसकी, कभी तुमने किसी विदेश मंत्री की स्पीच सुनी? नाम ही नहीं याद होगा तुम्हें, नाम ही नहीं याद होगा। चार नाम पूछ लूं इससे पहले कौन था तुम्हें याद भी नहीं होगा कौन था। बट आज मतलब वेस्टर्न मीडिया भेड़िए की तरह होता है, सही कह रहा हूं? इंडियंस को वो इतनी हीन भावना से देखते हैं, वो जो व्हाइट मैन सुप्रीमेसी है वो आज तक उनके दिमाग से गई नहीं है, वो हमें अपनी भी गुलामी की नजरिए से देखते हैं। और वेस्टर्न मीडिया के सामने खड़े होकर कहना कि हम जो कर रहे हैं सही है, तुम पहले अपनी औकात देखो, ये ये बदलता हुआ भारत है। और आज वो विदेश मंत्री हैं, कैबिनेट, और बहुत पावरफुल है। मतलब बातें तो ये चल रही कि नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऐसा होना चाहिए। सो, आप जिस लाइन में इंटर करने जा रहे हो उसकी लिमिट नहीं है, लिमिट नहीं है कि कल आप संसद में बैठ सकते हो, राज्यसभा का मेंबर बन सकते हो, एक्स्ट्राऑर्डिनरी वर्क कर सकते हो, लिमिट ही नहीं है इसके बाद। वीआईपी हो। और मेरे सामने ही मैं बात कर रहा हूं, जो हमारे टॉपर्स हैं जिनसे हमने बात की, मेरे सामने चीफ मिनिस्टर का फोन आया है बधाई देने के लिए। मेरे सामने की बात कर रहा हूं कि ये देखिए चीफ मिनिस्टर साहब बात करना चाहते हैं। एक दिन पहले दो बार प्रीलिम्स में फेल व्यक्ति, और एक ही क्षण में आप मुख्यमंत्री का फोन आप कर नहीं रहे, उसके ऑफिस के बाहर नहीं हो, मुख्यमंत्री का फोन आ रहा है, मैडम दो बार आ चुका है, प्लीज अब उठा लीजिए। ये सिर्फ एक रिजल्ट दे सकता, यूपीएससी ये पावर दे सकता है। और ये मेरे सामने की बात है, रिकॉर्डिंग है, कहीं सुना दूंगा आपको, रिकॉर्डिंग है। अरे मैडम ये फोन आ रहा है, दो बार फोन आ चुका, अब तो बात कर लीजिए। चीफ मिनिस्टर फोन कर रहा है।
ये स्थिति है। तो ये चीजें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट। तो professional goals are very important. Next point is very important for me, ये बिल्कुल मैं पेन्स, एवरीबडी हैज रिग्रेट्स है, वही मुझे तुम्हारा निकालना है। एवरीबडी हैज पेन, सबका एक कुछ ना कुछ दर्द होता है, so you have to write it. Pain जिसको आप किसी से शेयर नहीं कर सकते, वो आपको यहाँ लिखना पड़ेगा, क्योंकि वो नासूर की तरह होता है, वो आपको अंदर अंदर परेशान करता है। ठीक है, बहुत से हमारे कई ऐसे बच्चे हैं जो एक्स नहीं पढ़ना चाहते, लेकिन उनको परिवार के दबाव में पढ़ाई करनी पड़ी, वो ये करना नहीं करना चाहते थे, वो उनको करना पड़ा, और उनके मन में इस बात को लेकर बड़ी हीन भावना भी रहती है। So you have to write it, क्योंकि वो निकलेगा नहीं तब तक वो अंदर ही आपको परेशान करेगा। अगला मेन चैलेंजेस, और ये चैलेंजेस दो पार्ट में है, इंटरनल और एक्सटर्नल, यानी चुनौतियाँ क्या हैं आपकी। अब चुनौतियाँ दो तरह की होती है। एक्सटर्नल, जैसे मान लो आपको पढ़ने नहीं दिया जा रहा है, आपको कोई ऐसी बीमारी है, आप देर तक, एक बच्चा है जिसे उसको जो है वो प्रॉब्लम है कि ज़्यादा देर तक वो बैठ के पढ़ाई नहीं कर सकता, उसको चक्कर आते हैं, उसको जो है वो धुंधला दिखाई देता है, तो एक ये प्रॉब्लम हो गई। ठीक है, एक्सटर्नल चैलेंजेस जिसे हम बोलते हैं, घर का माहौल अच्छा नहीं है, घर में लोग तुमसे हर दिन क्वेश्चन पूछते हैं, तो ये एक्सटर्नल। लेकिन उससे भी बड़ा चैलेंज है तुम्हारे अपने अंदर। एक्सटर्नल चैलेंज कोई मैटर नहीं करता। सूरज की वीडियो देखी आप लोगों ने? देखी सबने? नहीं देखी तुमने? शक्ल बता रही है तुम्हारी, बहुत बिजी रही हो, कल से तुम्हारे बहुत बुरे दिन आ जाएँगे फिर, क्योंकि अभी मैप का कल टेस्ट है। सूरज तिवारी की वीडियो देखी? बहुत वायरल हो रही है हमारे चैनल्स पे इंडिया में। उसकी स्टोरी जानबूझ के तुम्हें, अभी एक और लड़की की स्टोरी आ रही है, वो देख नहीं सकती है। उस इंसान का मैंने जब हाथ टच किया तो ये काम ही नहीं कर रहा है, सिर्फ ये है और ये है। मैंने वहीं पे बैठ के लिखने की कोशिश की, मैंने लिखने की कोशिश की, अगर ये मेरा पूरा गायब है, मेरे पास सिर्फ ये दो चीज़ें बच रही हैं, और मैंने कहा कि मुझे लिखना है, नोट्स बनाने हैं, तो मैं इस पर कैसे, मतलब मुझे, मैं लिखूँगा तो मुझे ये सपोर्ट चाहिए ना, ये सपोर्ट चाहिए, ये उंगलियाँ मुझे सपोर्ट, अब ये है ही नहीं है, अब मैं कैसे सपोर्ट लूँगा और कैसे, और ये, ये सुनना है, ये सुनना है केवल मैं यहाँ से पकड़ सकता हूँ, अब इससे पकड़ के तुम लिखने की कोशिश करो, आप ट्राई करके इसमें बाँध लो इसको, और इस तरह से ऐसे दो उंगलियों से लिखने की कोशिश करके देखो, और यूपीएससी का आंसर लिख के दिखाओ मुझे, मान जाऊँगा। और 2017 तक आप बिल्कुल स्वस्थ हैं, खिलाड़ी की तरह हैं, लंबे चौड़े हैं, और सब कुछ चला गया आपकी जिंदगी। So life is all about external factors को बहुत बड़ा मैटर नहीं करते हैं। और तुमने देखा बड़ा चीयरफुल लड़का, बहुत खुशहाल लड़का, लाइफ को लेकर एंथुजियास्टिक है वो कि हाँ मुझे कुछ करना है। सो एक्सटर्नल चैलेंजेस नथिंग, कुछ नहीं है। प्रॉब्लम क्या है? अंदर बैठी है, वो जो इस दिमाग के अंदर बैठी है, मुझे वो यहाँ चाहिए। मेन चैलेंजेस क्या? इंटरनल एक्सटर्नल, इंटरनल चैलेंजेस मुझे तुमसे चाहिए। तुम्हारा दिमाग भटकता है, मुझे ये, ये ना, ये मुझे बहुत, ये सिर्फ मेरे पास सबमिट होगा और किसी के पास नहीं, सिर्फ मेरे पास, किसी को देना ही नहीं, हैंड ओवर नहीं करना है तुम्हें। तो मेन चैलेंजेस क्या है तुम्हारी लाइफ के, वो तुम मुझे बताओगे, हु यू आर. और ये निकलेगा जब तुम अपनी यहाँ पे पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक को ईमानदारी से भरोगे। तो चैलेंजेस निकल गए, क्या तुम्हारा दिमाग भटकता है, क्या चीज़ तुम्हें परेशान करती है, ठीक है, हर चीज़, हर चीज़।
तो वो चीज मुझे यहाँ पर चाहिए ईमानदारी से। अगला योर नीड्स, ठीक है, ये भी आप इसमें भरोगे आपको लाइफ में क्या लेके नीड्स क्या है, मतलब आपको जरूरत क्या है किन चीजों की। तो यूपीएससी में आपको क्यों जाना है, पैसा आपकी नीड है, ठीक है, आपकी क्या नीड है, किसी इमोशनल सपोर्ट की आपको नीड है, ठीक है, किस तरह की आपकी नीड्स है, वो आप इसके बारे में यहाँ बात करेंगे। Then dreams, needs and dreams are तो डिफरेंट थिंग। नीड्स इमीडिएट होती हैं, ठीक है, मुझे जैसे मान लीजिए आप क्लास में आए तो आपको हमसे नीड्स क्या है, हमें टाइम से क्लास मिले, हमें करिकुलम मिले, हमें कंटेंट मिले, हमारी प्रॉब्लम सॉल्व की जाए, these are needs. ठीक है, मुझे ये चीज़ अभी चाहिए, मुझे किसी तरह से अपने फैमिली को सपोर्ट करना है, मुझे मेरे पास एक ही साल का टाइम मुझे करना है। But dreams are the different thing. Dreams जिसको हमें फ्यूचर में वो हमें खींचता है, वो हमें मोटिवेशन पावर देता है। But my dreams to crack UPSC in first attempt, ठीक है, या 2024 में मुझे IAS बनना है, मेरे ड्रीम्स हैं, ठीक है, तो इसको आप बन पाते हैं। I want to be a good speaker, मुझे अच्छा बोलना है, ठीक है, I want to develop my personality, तो आप अपने ड्रीम्स को लिखोगे। इट कैन बी दो तीन चार कुछ भी हो सकते हैं, सो राइट इट। इसके बाद ये जो सेगमेंट्स हैं, करंट अफेयर्स आपको डेली पढ़ना है क्योंकि इसके बिना आपका सिलेक्शन नहीं होगा। जो न्यूज़पेपर नहीं पढ़ता है वो पहले जान लें कि वो नहीं, तो हम तो यहाँ पे तो ऑनलाइन में बोला करता था, यहाँ तो सवाल ही नहीं, यहाँ तो पढ़वाएंगे, यहाँ तो पढ़वाएंगे, तो पढ़ना ही है। आंसर राइटिंग, ठीक है, जैसे अगर रैंक चौदह की तुमने मेरे साथ वीडियो देखी, उसने एक ही बात बोली है, देखा उसको, उसने एक कॉन्सेप्ट बोला है, क्या बोला है रैंक चौदह ने? रैंक चौदह ने क्या बोला है? नहीं देखी, झूठ तो मेरे से बोलना नहीं, तुम्हें अंदाजा लग गया होगा कि मेरे पास कुछ ऐसा आंखें हैं जो पढ़ मन पढ़ लेती हैं, पता चल गया ना तुम्हें दस मिनट में। हाँ, तो माता जी को भी नहीं पता थी, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोला उसने, तो आज के बाद ये करना नहीं, ठीक है, ये जो नहीं निकलेगा अच्छा लगेगा यहाँ मुर्गा बनोगे तो, या उठक बैठक लगाओगे तो मजाक लग रहा है तुम्हें, यहाँ उठक बैठक लगाओगे और रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब पे डाल दूंगा और परेशानी है तो तुम्हें मजाक लग रहा है। अरे तुम भूल जाओ, ये बस दुआ करना आज OJAANK SIR क्लास में ना आए, बस सुबह आना, अगर कोई गलती हो जाए तो बस यही दुआ करना आज OJAANK SIR क्लास में ना आए।
सर छुट्टी कर सकते हैं।
नहीं, फिर वो एक आध छुट्टी मैं ही कर दूंगा अपनी तरफ, मेरी तरफ से गिफ्ट रहेगा, ठीक है, लंबी छुट्टियां कर देंगे, बिना मेरे से पूछे कोई छुट्टी नहीं लेगा, बिना वैलिड रीजन की छुट्टी मिलनी ही नहीं है, क्यों लोगे। तो मैंने शर्त रखी थी जब मैं इंटरव्यू ले रहा था, क्या बोली थी शर्त मैंने, मेरे हिसाब से चलोगे। अपने हिसाब से करना है तो उस कमरे के बाहर, यहाँ सिर्फ मेरा ही राज चलेगा। तो आंसर राइटिंग, उसने क्या समझाया? तो उसने कहा था वो चार बार फेल हुई, आप टूट के खत्म हो जाओगे। उसने बड़ी अच्छी बात कही और मैंने क्वेश्चन जो पूछे वो आप लोगों के हिसाब से पूछे थे। उसने कहा खाली रिफिल का कॉन्सेप्ट था मेरा, मेरा मोटिवेशन था खाली रिफिल। मैं इतना लिखती थी, इतना लिखती थी, इतना लिखती थी कि जितनी रिफिल खाली होती है मुझे उतना मोटिवेशन। मेरा टारगेट होता था आज दो रिफिल खाली कर देना है, आज तीन रिफिल खाली कर देना है। आपने वीडियो नहीं देखी नहीं तो उसमें बहुत अच्छा। और सर्विस में थी लास्ट में, दमन दीव में, कहाँ पे बैठी, अंडमान में, और वहाँ से उसने यूपीएससी फोर्टीन्थ रैंक रैंक की। मजाक बात नहीं है ये। तो चार बार फेल होना और फिर चौदहवीं रैंक लेकर आना, मतलब श्योर शॉट IAS मिलना ही मिलना है, अब तो कोई रोकने वाला नहीं है। तो ये ये जर्नी जो है ना, इन लोगों की जर्नी बड़ी ड्रास्टिक है, बहुत ही, ये आपको सीखने वाली जर्नी। वो सारे इंटरव्यू देख डालना, तो जानबूझ के मैंने ये इसी क्लास के लिए डाला है कि जब भी थको एक बार जरूर देख लेना उसको, कि वो एग्जाम नहीं निकल रहा है, नहीं निकल रहा है, नहीं निकल रहा है, मन टूट रहा है, बस एक भैया मुझे लिखना है। तो रिफिल बोला कि मैं जितने खाली डब्बे में रिफिल भरती जाती थी कि मैंने इतने रिफिल खाली कर लिए, इतने रिफिल खाली कर लिए, ये मेरा मोटिवेशन था और नतीजा रहा रैंक फोर्टीन। तो यूपीएससी बहुत आसान है अगर आप एक रूल्स फॉलो करते हैं। सो आंसर राइटिंग ये मस्ट है, इसके बिना तो बात ही नहीं है। डे मैनेजमेंट ये मेरा सबसे कोर टारगेट है। प्रोसेस आपका मैंने सेट कर दिया, डिसिप्लिन सेट कर दिया, nobody can stop you, nobody can stop you. Now there are two things, ये लास्ट की दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, triggers and barriers. Triggering, what do you mean by triggering? चलो बेटा बताओ,
सर कोई इंसिडेंट जो हमें इनिशियल स्टेज पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर देता है, जिस वजह से हम कोई एक्शन लेने के लिए
ट्रिगर इज पॉजिटिव और नेगेटिव?
सर बहुत ज़्यादा sir sir it can be sir positive.
अच्छा, it can be, yes yes yes, wonderful. ठीक है, ये होता है ट्रिगर। ये देखो ग्राफ दिखाई पड़ रहा है, these are the triggers. It can be positive और नेगेटिव बोथ। ट्रिगर जैसे ट्रिगर होता है कई बार हम जैसे कोई अच्छी बुक पढ़ ली, अरे कल तो मैं पढ़ के रहूँगा, जोश आ जाता है, OJAANK सर की स्पीच सुन ली, अरे अब तो करके रहेंगे, या गुस्सा आ गया किसी बात पे, अचानक से सामान वामान फेंक दिया, अरे कुछ नहीं होगा, ये ऐसी तैसी। All are the trigger behaviour. So it can be positive, it can be negative, both. अचानक से इमोशनल हो गए, बहुत ज्यादा इमोशनल हो गए, ठीक है, तो ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो ट्रिगर्स आपके क्या हैं, मतलब आपको कौन उद्वेलित करता है, कौन ट्रिगर करता है आपको, तो किस बात से आपको बहुत प्रोत्साहन मिल गया या बहुत खुश हो गए, तो दोनों चीजें बड़ी खराब हैं। अब हमारे खुशी में नहीं, अरे यार ये वेब सीरीज बहुत अच्छी आई है, सारी खत्म करके उठेंगे, बड़ा मोटिवेशन इसमें मिलेगा। अच्छा क्या करोगे इतने किलो मोटिवेशन लेके, ठीक है, कोई फायदा तो है नहीं। So these are the triggers. किसी ने कुछ बोल दिया, अरे मुझे तो बदला लेना है, मुझे खूब पढ़ाई करनी है, so these are the triggers. ठीक है, तुमने चार दिन तो खूब बदले में गुस्से में पढ़ाई करनी शुरू कर दी, पांचवें दिन बोले चार दिन बहुत मेहनत कर ली, अब दो दिन सोएंगे, हो गया काम खत्म। ठीक है, सो ट्रिगर्स को हटाने के लिए हम आपके पास ट्रिगर्स क्या, आप मुझे बताओ, आप बहुत जल्दी गुस्सा करते हो, बहुत इमोशनल हो जाते हो, आपको एक्सटर्नल मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है, आप देखते हो तो आप एक दो दिन, अब आपके बारे में तो आप सबसे ज्यादा जानते होगे, पीछे से अपना जिंदगी देखना शुरू करना है, ईमानदारी से उसको भरना है। और ये कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट है, मुझे चाहिए और ये चाहिए। आज आपका होमवर्क है, आप इसको पहले कॉपी में लिखोगे, फिर उसको पढ़ोगे, फिर दोबारा लिखोगे, फिर प्रिसाइज करके ये मुझे फाइनल दोगे। सो आज ये आपका सबसे पहला काम है। ठीक है, तो थ्री पी हो गया। तो इसमें हमारे पास ट्रिगर्स हमें चाहिए, वो आप लिखोगे, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव हो। ये मत सोचना कि सिर्फ अपनी अच्छी अच्छी बातें लिखनी है, छुपा लेना है। ठीक है, डॉक्टर से और अपने टीचर से कुछ नहीं छुपाते हैं, तो अपनी कमियां मुझे नहीं बताओगे तो मैं दूर नहीं कर पाऊंगा, हमारे मेंटर्स काम नहीं कर पाएंगे। So triggers are very important. तो पॉजिटिव निगेटिव दोनों आप लिख दोगे। यानी आप अगर अनस्टेबल माइंड के हो तो इंटरव्यू में क्या होगा, इंटरव्यू में तुम्हें वो फंसा ले जाएंगे, क्योंकि वो बड़े एक्सपीरियंस लोग होते हैं, जिंदगी भर लाखों लोगों से मिल चुके होते हैं, वो तुम्हारी बॉडी लैंग्वेज देखते समझ जाएंगे, इसको फंसा ले जाएंगे। स्टूडेंट बहुत गुस्से में आके बात करने लगता है, फंस जाता है वो, और फिर वो जो 275 नंबर है ना, वो वॉश आउट हो जाता है, वॉश आउट हो जाता है। और यूपीएससी का रिजल्ट तो आ ही गया, देख ही लिया तुम लोगों ने, एक नंबर से क्या क्या हो सकता है, दो नंबर से क्या क्या चमत्कार हो सकता है, वो तो तुम्हें देख लिया होगा तुमने, इंटरनेट पर सब अवेलेबल। तो ये चीज़ें आपको नहीं करनी है, ट्रिगर्स आपको समझना है। बैरियर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. अब बैरियर में सोशल हो, कल्चरल हो, इकोनॉमिकल हो, फैमिली हो, इमोशनल हो, आपको लगता है कि ये बैरियर्स, बैरियर जो होते हैं वो स्टॉपेज नहीं होता है। बैरियर क्या होता है, आपकी स्पीड को स्लो कर देता है। ठीक है, वो सिर्फ स्लो कर देता है। वो एक जैसे गाड़ी चल रही है तो अचानक से स्पीड कम करनी पड़ती है, वो आपका काम। तो आपको अभी तक स्लो करने वाले फैक्टर्स कौन से हैं? जैसे किसी ने मुझे बताया कि सर दोस्तों को मैं नाराज नहीं कर सकता। अब दोस्त तुम्हारे लिए इस समय क्या है? बैरियर्स। तो आपको यहाँ फ्रेंड्स नहीं बनाने हैं, कोई किसी का फ्रेंड नहीं होगा, पीयर्स होंगे। ये बात समझ लेना, ये अंतर समझ लेना। यहाँ पीयर्स होंगे, फ्रेंड्स नहीं होंगे, क्योंकि फ्रेंड्स सुख दुख के साथी होते हैं, आप सिर्फ आंसर राइटिंग के साथी होगे। आप सिर्फ पीयर्स बनाओगे, समान मेंटेलिटी के लोग, ग्रुप बनेगा, आंसर शेयरिंग होगी। ये तुम्हारे क्वेश्चन, ये मेरे क्वेश्चन। हॉस्टल में यही करना है आपको। हॉस्टल में मेरे पास रिकॉर्डिंग आनी चाहिए कि इतने बजे आप आंसर राइटिंग करने जा रहे हैं। और इस समय देश के तीन संस्थान हैं, आप जानते होंगे, एक जेएनयू, दूसरा आईआईटी और तीसरा जामिया इस समय आरसीए। बहुत गहराई से मैंने उसकी स्टडी की। आपने देखा मैं जेएनयू गया था तो वहाँ पे भी बहुत वो लोग जो ये पीयर ग्रुप है ना, ये उनका सबसे बड़ी पावर होती है। वो मतलब उनका फिक्स है कि अभी लंच डिनर करके आ रहे हैं, आज पांच क्वेश्चन हमें डिस्कशन करने हैं, ये फिक्स होता है और डिसिप्लिन के साथ करते हैं। और हम ये चीज़ देखेंगे।
कि आपके वो क्वेश्चन सफलिंग हो रही है कि नहीं हो रही है, ये आपको सेल्फ मोटिवेट। तो जब हम ये चीजें हटा देंगे, आपके अंदर के बैरियर्स आपको हटा देंगे, आपके अंदर के ट्रिगर्स हटा देंगे। मतलब जैसे कोई एक, मैं सर, जैसे मेरे से कई बच्चों ने कहा सर मेरा तो कोई दोस्त ही नहीं है, मुझे किसी से बात करना अच्छा नहीं लगता। बहुत अच्छी बात है, तुम्हें पद्मश्री दिया जाएगा इस बात के लिए, ठीक है। तुम के, तुम्हें किसी से बात करना अच्छा नहीं लगता, तो फिर जब बात करना अच्छा नहीं लगता तो, तो फिर इसका मतलब ईगोइस्टिक हो। दूसरा, ग्रुप बने, अब आज हमसे क्वेश्चन नहीं हुआ, अगले दिन बहाना ढूंढ लिया, अरे वो खाना खा लिया, पेट दर्द, हॉस्टल का खाना जानते हो ना कैसे खराब होता है, अच्छा मैं वो भी चेक करने जा रहा हूँ, उसमें कोई बहाना नहीं है, अरे थोड़ा सा आज कल कर ले आंसर राइटिंग। क्यों? क्योंकि अब आपको शर्म आ रही है। अच्छा कल किसी ने एक दो पॉइंट, किसी को आदत है ट्रिगर आर्ग्यूमेंट, यहाँ पे ट्रिगर मुझे बहुत हेल्प करने वाला है, आपको गुस्सा करने की आदत है, अच्छा उसमें बोला अरे नहीं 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 विदेश नीति में ये नहीं होगा, या सोशल इश्यूज में मैम ने कुछ ऐसा बताया, ऐसा नहीं होगा, कैसी बात कर रहे हो तुम, क्यों नहीं होता है? अब आपका बैकग्राउंड है, आपने जाति को धर्म को बड़े आपके घर में बात हुई है, बुरा मत मानना, लेकिन हमारा सोशल कस्टम ऐसा होता है। तो आप सोशल इश्यूज में आर्ग्यूमेंट करते करते, मान लो मैडम ने धर्मनिरपेक्षता सेकुलरिज्म पढ़ाया, अब आप भिड़ गए, ऐसे कैसे कह रहे हो, अभी देखो कल क्या छपा है, कैसे हो गया ये। अब आप उसको पर्सनल ले गए, डिबेट में यही होता है, डिबेट में यही होता है, आप पर्सनल ले गए, अब हो गया झगड़ा। क्यों? क्योंकि आप ट्रिगर कर गए, आपने ये नहीं सोचा कि हम अपने नॉलेज के लिए पढ़ाई कर रहे हैं, आपको लगा ये तो पर्सनल बात आ गई, बात तो मेरे धर्म की हो गई, बात मेरी जाति की हो गई, अब तो हमें छोड़ना नहीं, मेरे मोहल्ले की बात आ गई है, मेरे देश राज्य की बात हो गई। इंडिया में पहचाने बहुत है ना, हम तो डाइवर्स कंट्री हैं, हमें तो डिफरेंस बता दिया गया कि ये बंगाली है, ये, ये पंजाबी है, वो हिंदी बेल्ट से है, वो साउथ का है, वो हिंदू है, वो मुस्लिम, वो सिख है, ईसाई है। हमारे पास बहुत पहचाने हैं, हम उन पहचानों को पकड़ लेते हैं, बस हो गया काम। लड़का लड़की की बात आ जाएगी, लड़ ले उसमें, कैसा लड़कियाँ कहाँ कमजोर है। अरे अब एक लड़का बोल रहा था, मैंने कहा कि नारी शक्ति का जमाना, इस बार लड़कियों ने झंडे काट दिए, अरे ऐसा कौन सी बड़ी बात लिखा उसने कमेंट में। एक बार लड़की रिजल्ट आ गया तो आप जो यूट्यूब पे ऐसे बकबकाने लगे, अरे हो सकता है उसको आरक्षण मिला, हाँ कहाँ पहुँच जाता है, उसका कमेंट है मेरे पास, मैं स्क्रीनशॉट लेके रखा, उल्टा सीधा बोले जा रहा है, आपको तो कोई लड़का ही नहीं दिखता है, ठीक है, सब सभी लड़कियों के, अरे मैंने कहा भाई मौका मिला, बार बार उसे कह रहा हूँ मौका मिला तो इसीलिए वो बहुत अच्छा कर रहा है, वो बहुत अच्छा कर रही है लड़कियाँ, तो पची नहीं पा रहा। वो पैट्रियार्की उसकी चैलेंज हो रही है, अब पैट्रियार्की चैलेंज हो रही है मतलब सत्ताधीश बैठे हुए थे, अब तो हाई स्कूल से शुरू कर दे रही लड़कियाँ, लड़कों को तो नीचे से ही अब देखना पड़ रहा है कहाँ है, ठीक है, ये वाली हालत। बुरी बात मानी, लड़की लड़की की बात नहीं हो रही, जेंडर न्यूट्रल सोसाइटी, लेकिन इस तरह के कमेंट मेरे पास आ जाते हैं। अब सोचो डिबेट में तुम बैठे हो और मैम ने यहाँ पे <laughs> महिला सशक्तिकरण का टॉपिक यूपीएससी पढ़ा दिया, अब जैसे महिला सशक्तिकरण की बात है कि पैट्रियार्कल सोसाइटी से निकल कर आया, वो भिड़ेगा तुमसे पक्का। इसीलिए ट्रिगर बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए कि आपको बच के निकल जाना है, ईगो पे नहीं लेना है। ईगो वैनिश कर दो तभी पीयर्स बन पाते हैं। पीयर्स का मतलब क्या होता है? एक फॉर्मूला होता है, मैं अक्सर बोलता हूँ सी टू डी। क्या है सी टू डी? मैं अपने स्टाफ को भी सिखाने की कोशिश करता हूँ, सीखना तो अच्छा है। कॉपरेट टू डोमिनेट, आईआईटीज में ये सीखा, आईआईटी में ये फैक्टर चलता है, कॉपरेट टू डोमिनेट। तो तुम्हें लड़ाई आपस में नहीं लड़नी है, ये ओजांकियन फैमिली है, ये परिवार का आज से जो तुम्हारा सरनेम है ओजांकियंस है, ठीक है। जो, जो भी तुम्हारा सरनेम है आज को भूल जाओ उसको, आज से तुम्हारा सरनेम ओजांकियंस है। इसीलिए ये हमारी अपनी कौम है अलग, हमारा अपना जो है कुल है, ये ओजांकियंस फैमिली है। तो आपको ये डिफरेंसेस खत्म करने हैं, आपको करना है कि इस कमरे के बाहर जो लोग हैं हमें उनसे कंपटीशन करना है, हमें आपस में नहीं लड़ना है। विरोधों को सम्मिलित करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब आप ऑफिसर बनोगे तो कोई आके बोलेगा, कोई बूढ़ी महिला कहेगी तू भ्रष्टाचारी है, ठीक है, तेरे घर में माँ नहीं है क्या जो अब मुझे सड़क पे भेजा, और आपको रूल्स फॉलो करने हैं। आप ऐसा तो नहीं हो घर से राशन ला के दे दो, कल को सरकारी जांच बैठ जाएगी। तो आपको रूल्स फॉलो करने हैं, तो आपको विरोधों को भी सुनना पड़ेगा। आप ईमानदारी से काम कर रहे हैं। मैं, मेरे बहुत से स्टूडेंट हैं फील्ड में जो जा रहे हैं, बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन धर्म पे बात उठ जा रही है, जाति पे बात उठ जा रही है, यहाँ तक बात, पॉलिटिक्स तो आपको कहीं भी खींच के ले जा सकते हैं। कई बार वो बहुत दुखी होकर बात करते हैं, सर क्या बताएं, मतलब सारी जो किताबों में लिखा था सब उल्टा है यहाँ पे, समाज बिल्कुल बहुत अलग तरीके से बिहेव करता है। अब आपने एक की मदद कर दी, दूसरा क्या करे, देखो वो फलाने जाति के थे, फलाना धर्म के थे, इन्हीं वाले हैं, तो इन्होंने अपना, ये सब सुनने को मिलता है। बहुत कठिन है ये। तो ट्रेनिंग में जो सिखाया जाता है वो सिखाया जाता है कि विरोधों को कैसे सम्मिलित करना है, अपोज आपका हो रहा है तो उसको कैसे एक्सेप्ट करना है और उसको कैसे अपने आप को रिफाइन करने में इस्तेमाल। तो पीयर में आपको ये करना पड़ेगा। तो जो लोग हैं कि मेरे कोई दोस्त नहीं बनते हैं, दोस्त कौन बनाने के लिए कर रहा है, थोड़ा ना रात में मैं यहाँ दस बजे बोलूँ कि अब सोने का टाइम हो रहा है, तुम भी पिक्चर निकल रहे, देखो बगल में मॉल है, चलो घूम आते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, पीयर्स बनाने हैं, ठीक है, और बात करनी है और अपनी ईगो को किनारे रख के आना। तो ये दो चीजें ये मुझे चाहिए, इसमें मुझे आज आपका पूरा समय चाहिए जो आप इसमें कर सकें। दुनिया में जिस चीज को सबसे ज्यादा दबाया कुचला गया है वो ना नारी है, ना कोई जाति है, ना कोई नस्ल है, वो अलार्म का बटन है, ठीक है। और जिसको सबसे ज्यादा बरगलाया गया वो घड़ी है। स्ट्रेस में पढ़ाई करनी है, एक्टिव लर्निंग करनी है। अभी तक आप लोगों ने एक्टिव लर्निंग का स्वाद नहीं चखा, आओ एक घंटे में चक्कर कैसे आता है वो तो मैं दिखाता हूँ। एस्पिरेशंस लिखो अपने, जो मैं यहां दे रहा हूं एस्पिरेशंस लिखो कि मुझे क्या बनना है, रोज अपने आप को याद दिलाओ। इसमें पहला कॉन्सेप्ट होता है कि थॉट्स आपके दिमाग में नहीं होने चाहिए। क्यों?